हम स्टार्ट करते हैं 12th क्लास की ECONOMICS 12th क्लास के ECONOMICS को दो पार्ट में डिवाइड किया है एक Macro Economics है और दूसरी Indian Economic Development आज हम 12th क्लास का पूरा कॉर्स स्रक्शर देखेंगे देखेंगे कौनसे टॉपिक की कितनी वेटेज है क्योंकि मेरा ये मानना है एक अच्छी mark sheet बनाने के लिए subject wise का score करना बहुत ज़रूरी है तो अच्छे number लाने के लिए तुम्हे course content का पता होना बहुत ज़रूरी है तो देखते हैं economics 12th class की economics को दो पार्ट में divide कर दिया है एक तुमारी part A macro economics, part B Indian economic development जो economics है इस बार तुमारी 80 marks की होने वाली है एक्जाम में जिसमें part A macro economics 40 marks की रहेगी और part B Indian economic development भी 40 marks की रहेगी अब हम पता करेंगे कि part A macro economics में क्या क्या पढ़ना आगे part B Indian economic development में आगे क्या क्या पढ़ना है देखो ये आपके सामने board पे macro economics का पूरा content है आपने कौन-कौन सी unit पढ़नी है लेकिन पहले एक चीज़ बता देता हूँ destination का रस्ता जब तक ना पता हो ना तब तक destination असानी से नहीं मिलती तो नाम मातर सोच लेने से कि 12th class में अच्छे माक्स लिया होगे 90 plus 95 plus score कर लोगे ऐसे नहीं होगे सबसे पहले शुरुवात कर दी होगी course के बारे में जान कर तो हम course का एक ए content देख रहे हैं कैसे कैसे उसको उपर-उपर से review लेना है तो macro economics अभी बताया था मैंने कि total मिलाके 40 marks किया है इसमें 5 units है macro economics के अंदर 5 unit में पूरा course डिवाइड किया हुआ है एक-एक unit के बारे में जानते है unit number 1 national income and related aggregates इसमें country की national income को calculate करेंगे उससे जुड़े वी और दूसरे concepts को पढ़ेंगे GDP, domestic income, foreigners, domestic buyers, national buyers ये कौन होते हैं ये सब कुछ जानेंगे फिर money and banking money और थोड़ा banking system पढ़ना है आगे country के अंदर employment और income कैसे effect होती है total aggregate demand और aggregate supply क्या होती है next unit fourth सरकारी budget हमारी सरकार कैसे पैसे खर्चती है कैसे कमाती है, कहां से लाती है कहां लेकर जाती है, सब का चिठ्ठा इसमें ही पढ़ना है और last unit है macro economics की balance of payment and foreign exchange इसके अंदर foreign currency का export, import पर क्या फर्क पड़ता है हमारी currency की value ऊपर नीचे कैसे होती है क्या क्या चीज़े हम foreign country से खरीदते हैं क्या बेचते हैं, उसका content देखना है इसकी weightage देख लेते है national income हमारे पास रहेगी इस बार 10 number की money and banking होगी 6 number की, फिर determination of income and employment तुमारी 12 number की सरकारी budget आजाएगा 6 number का और last unit जो macro economics की है वो भी 6 number की balance of payment in totality तुमारे हो गए 40 marks अगली book पे आते हैं यह है Indian economic development इस book को तीन पार्ट में डिवाइड किया है तीन units बनाई है इसकी part 1 है development experience and economic reforms part 2 तुमारा current challenges facing Indian economy और last part है development experience of India in comparison to different countries जो की हमारी mainly होने वाली है इंडिया, चाइना और पाकिस्तान तो देखते के करके जो part 1 है इसके अंदर जब हमारा देश अजाद हुआ था अंग्रेजों के चंगूल से जिदिन छूट गया था उस दिन से लेकर 1990 तक हमारी country ने कैसे development की उसका experience देखना है किन हालातों में अंग्रेज हमें छोड़ कर चले गए थे हमारी country की conditions क्या थी agriculture कैसा था, population कैसी थी पढ़ाई लिखाई कैसी थी life expectancy rate कैसी थी, education standards सब कुछ जानना है उसके बाद 1991 से इंडिया ने ऐसी कौन-कौन सी policies बनाई, कौन-कौन से reforms किये कि इंडिया आज आगे बढ़ रहा है वो सब जानना है हमें part 1 में इंडियान economic development के ये exam में तुमारा 12 marks का आएगा फिर part 2 ये है current challenges facing इंडियान economy, आज भी इंडिया के सामने कौन-कौन सी problems है like unemployment, poverty, sustainable development, infrastructure, rural development, rural credit, farmers के सामने कौन-कौन सी problems है ये सब चीज़े पढ़ेंगे हम part 2 में जो इंडियान economic development की unit 2 है सबसे ज़्यादा नंबर की ये है देख लेना 22 नंबर की है और last में जो भी इंडियाने development की है जितनी भी तरक्की करिये है उसका इसकी नेबर कंट्री के साथ comparison करने वाले है जो कि major नेबर कंट्री इंडिया की चाइना और पाकिस्तान ही है तो हम comparison भी इनके साथ ही करेंगे तो ये वाली unit आपकी 6 marks की है in totality फिर देख लेते हैं ये तुमारे फिर हो गए 40 marks ये थी तुमारी Indian economic development कुल मिला के हमें Indian economic development को अच्छे से रट लेना है क्योंकि theoretical concept है easy रहेगा marks लेना बहुत easy है थोड़ी analytical रहेगी macro economics तो आपने वहाँ पर diagrammatic presentation पे tabular formation पे ज़्यादा ध्यान देना है यहाँ पर याद करने का और समझने का काम है तो हम दोनों units को लेकर चलेंगे दोनों books को लेकर चलेंगे lecture by lecture हम एक एक unit को solve करते रहेंगे उसके different parts आएंगे आगे देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें like करें और आगे बढ़े नमस्कार